नमस्कार अब देख रहे हैं खेल समचार मैं हूँ सुचित्रा सबसे पहले एक नजर इस वक्त की खेल सुर्खियों पर कानपूर टेस्ट के पहले दिन का खेल बारिश से रहा बाधत पहले दिन का खेल खत्म होने तक बांगलादेश ने 35 ओवर में तीन रिकेट पर बनाए एक सो साथ रन भारत की त्रिशा जॉली और गायत्री गोपी चंद की जोड़ी मकाव उपन बैडमिंटन प्रतियोगिता के सेमी फाइनल में पहुची मही किदामभी शुरेकांथ को क्वाटर फाइनल में मिली हार और फुटबॉल में टॉजन हैम होट्स पर ने यूरोपा लीक में शांदार अंदाज में शुरू किया अपना अभियान कारा बैक को तीन शून्य से हराया खबर विस्तार से सबसे पहले बात करते हैं कानपूर टेस्ट की भारत और बांगलादेश के बीच खेली जा रही टेस्ट सीरीज का दूसरा टेस्ट आज से कानपूर में शुरू हुआ भारत के कप्तान रोहित शर्मा ने टॉस जीतने के बाद पहले गेंदबाजी का फैसला किया भारतिय तेज गेंदबाज आकाश दीप ने टीम को शुरुवाती सफलता दिलाई आकाश दीप ने पहले जाकिर हसन को और फिर शदनाम इसलाम को आउट किया इसके बाद बारिश के कारण कुछ देर के लिए मैच को रोकना पड़ा मैच दोबारा शुरू होने पर आरश विट लिया पहले दिन का खेल बारिश के चलते जल्दी ही समात करना पड़ा पहले दिन का खेल खत्म होने तक बांगलादेश ने 35 ओवर में 3 विकेट खोकर 107 बना लिए हैं भारत फिलहाल इस सीरीज में एक शून्य से आगे है केंद्रे खेल मंत्री मनसुक मानविया ने नई दिल्ली में शत्रंज उलिंपियाड में स्वर्ण पदक जीतने वाली भारत की पुरुष और महिला शत्रंज टीम को समानित किया इस मौके पर खेल मंत्री ने कहा कि देश ने पिछले को समय के दौरान शत्रंज के खेल में अभूत पूर्व प्रगती की है हंगरी के बुड़ा पेस्ट में सफलता का जंडा गार शतरंच के खेल में देश की बाश्चाहत को सामने रखने वाले इन चेस्ट चैंपियंज के सम्मान का दौर जारी है गुरुवार को इस कड़ी में खेल मंत्री मंसुक मानविया ने ना केवल इन खिलाडियों को सम्मानित किया बर्कि प्रोसाहन राशी प्रदान कर खिलाडियों को आगे भी इसी तरह के प्रदशन के लिए प्रेरित किया खेल मंत्राले के द्वारा प्रते खिलाडी को 20-20 लाग की राशी प्रदान की गई देश के हर नागरिक जो देखते हैं उसके मन में प्राउड फिल होता है यह मेरा देश का जंडा स्पोर्ट्स में उपर रहा मोदी जी के नियत्रुतों में देश में बदलावा रहा है हमें 2036 में ओलम्पिक्स गेम्स को इंडिया में कराना है जो मिशन हम रख रहे हैं कि 2036 में ओलम्पिक हमारे इंडिया में होना चाहिए तो उसी तरह चेस को भी हम आगे के से लेके जा सकते हैं कि ज्यादा से ज्यादा स्कूल से बच्चे, कॉलेज से बच्चे चेस की तरफ आए और अच्छा परफॉर्मस दे इस बीच खिलाडियों ने भी अपने अनभव को साजा किया और इस बात को बताया कि उनके लिए ये स्टॉलिम उपलब्दी है लेकिन देश के लिए एक ऐसा स्टॉलिम अध्याय है जो निरंतर शतरंच के खेल को देश में एक नई गती देता रहेगा जब से हम वापस आये हैं जो हमें लोगों से प्यार मिला है मीडिया से प्यार मिला है हम अपने Honorable Prime Minister से मिले और जो हमने उनके साथ वक्त स्पेंड किया हमारी Sports Minister से मुलाकात हुई दोना हमारे Honorable Prime Minister ने हमको इतना motivate और inspire किया है कि बस वो जोश भर जाता है कि इंडिया खले और हासिल करना है जाहिर तोर पर परिवर्तन आना और उस परिवर्तन के साथ खुद को ढालना एक पड़ी चुनोती होती है और इन दोनों ही कडियों में इन खिलाडियों की जितनी तारीफ की जाए वो कम है क्योंकि परिवर्तन की लहर इनके द्वारा आई है लेकिन इस लहर के बीच अपनी जमीन को बनाए रखना भी इन्हें आता है और इसी जमीन की तपिश पर तब तब कर कई और भविश के सितारे खुद को तयार करेंगे गौरफ कुमार, डीडी नियूज, दिल ली दावेदार रहेंगे, विदेद गुजराती ने डीडी नियूज से खास बात की शत्रेंज ओलंपियाड में भारत की पुरुष और महिला टीम ने स्वर्ण पदक जीत कर इतिहास रचा और इस वक्त हमारे साथ हैं पुरुष टीम के एहम सदस्य विदेद गुजराती विदेद बहुत-बहुत मुबारक हो जिस तरह का शांदार प्रदर्शन देखने को मिला महिला और पुरुष टीम की तरफ से कैसा लग रहा है इस टीम का हिस्सा बनकर इस एतिहासिक पल का हिस्सा बनकर बहुत खुशी हो रही है क्योंकि यह जो परफॉमेंस है यह हिस्टॉरिक है पहली बार हमें गोल्ड मेल मिला है और दोनों वो सेक्शन में और आगे जाके बहुत सालों के बाद भी यह मोमेंट को देखा जाएगा और मुझे बहुत खुशी हो थी कि मैं यह टीम का पाट था और मैं जीत पाया कंट्री के लिए जिस तरह से माईला टीम ने का कि जो पुरुष टीम थी उनके लिए बहुत बड़ी इंस्पिरेशन थी की तरह हमें खेलना है तो आपको अच्छा लगते हैं कि जिस तरह से जो प्लेयर से एक दूसरे को इंस्पायर कर रहे हैं अपना बैस परफॉर्मेंस देने के लिए हाँ उन्होंने जब ये बात कही तो हमें बहुत अच्छा लगा कि और इसके लिए भी एक सीखने की शमता चाहिए कि आप अपने सब इंडिजियल चीजे दूर रखो और सिफ एक स्टूडेंट ऑफ दे गेम बनके सीखो किसी से तो उन्होंने वो जो किया मुझे बहुत अ सुनके और कुकेश के बार में क्या कहेंगे एक सॉलिट परफॉर्मेंस के बाद वो आ रहे हैं और वर्ल्ड चैंपियंशिप पर नजर है तो कैसे देखते हैं उनकी दावेदारी डिंगले रिन के अगेंस्ट आइटिंग ये टुनामेंट में उनका ओलंपियर के हिस्टी म में बेस्ट परफॉर्मेंस था जब मैंगनस कालसन को ब्रॉंज मिला है और उनका वर्ल्ड रंक अभी फाइव हो गया एंडि वो वर्ल्ड चैंपियंशिप खिलने होले तो मुझे एम रूटिंग फॉर हम और मुझे डाउट भीन हीस हेवी फेवरेट आइटिंग आपकी अगर परस्नल मेंडी की बात करें पूरे चैस उलिम्पियाड में एक फेवरेट मेंडी जो आप हमेशा याद रखेंगे इस चैस उलिम्पियाड से एक ज़रूर जो है वो मुमेंट वीडियो पर भी कैप्चिर हुआ है जब हम ट्रॉफी लेकर आ रहे है इस पोडि मंतरी से मिलने का जानुबव है वो कैसा रहा बहुत अच्छा था मुझे पहले नर्वस्ता में वर्ट उन्होंने हम सब को बहुत कमफटिबल कराया और बहुत सारा समय दिया इससे मुझे पता चला कि उनके मन में स्पोर्ट के तरफ बहुत लगाव है और एथलीट की होगा है जहां पर स्पोर्ट को ज्यादा रेकंइशन मिल रहा है पहले से उपर्चिनिटी इस भी ज़्यादा है निए तो इससे हो पहले सोचते थे कि इसमें करीयर बनेगा नहीं बनेगा पर अभी इतने सारे एक्जांपल से चैस में है बादमिंटन में देख लीजे अब तो एक रोल मॉडल लगता है पहले और अब भी देरा मेनी रोल मॉडल सारे स्पोर्ट्स में बहुत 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 करने के लिए तो विदित गुजराती को यहीं उमीद है कि भारत में खेलों की अगर हम बात करें हर खेल में सुपर मॉडल्स आज के बच्चों को मिल रहे हैं जिससे की वो खेलों में करियर बनाने के बारे में सोच रहे हैं और उन्होंने यहीं उमीद जताई कि जल्दी ही भारत खेलों की महाशक्ती बन कर उपरेगा कैमरा परसन आलोग के साथ सुचित्रा डीडी डीडी न्यूस तिल लिए 45 पे शत्रंज उलिम्पियाड में देश ने स्वन पदक जीत कर इतिहास रचा तो इस कड़ी में कुछ ऐसे नाम भी सामने आए जो इससे पहले चर्चा में नहीं थे ऐसा ही एक नाम है वंतिका अगरवाल का तो कौन है वंतिका अगरवाल और शत्रंज के उलिम्पियाड तक पहुचने और सफलता हासिल करने की कैसी रही उनकी राह जानते हैं इस रिपोर्ट के सरीए कल तक जो उत्तरप्रदेश के शहर नोड़ा की शान थी आज पूरे देश को उन पर अभिमान है बात वंतिका अगरवाल की है जिन्होंने 45-वे शत्रंज उलिम्पियाड के टीम और व्यक्तिगत दोनों सपरधा में स्वन पदक जीता शत्रंज की विसात पर शह औमात के दो शब्दों से खुद को जोड़े रखने वाली वंतिका की उम्रतों सिफ 21 साल है लेकिन काम्याबी का ग्राफ इतना बड़ा है जिसके चलते हर कोई इस खिलाडी का मुरीद हो गया है 64 खाने के इस खेल से वंतिका का लगाव 7 साल की छोटी सी उम्रत से हो गया वंतिका आज काम्याबी के शिखर पर हैं लेकिन इससे बढ़कर उन्हें खुशी इस बात की है कि आज उन्हें अपनी सफलता खुद बयां नहीं करनी पड़ रही मैं पहले भी बहुत मेडल जीत चुकी हूँ बट हमें इतने सालों में भी इतना लोग नहीं पहचाने मुझे खुद बताना पड़ता था सब को कि अरे मैं जीत के आई हूँ फिर भी लोग को लगता था अरे कौन सा स्कूल इवेंट जीता है या क्या जीता है बट अब जब खुद ही अकभारों में चप रहे हैं हर जगा लोग मुझे खुद मुझे किसी को बताना नहीं पड़ा सब मेसेज कर रहे हैं तो मुझे बहुत संगीता अगरवाल का जिक्र ना हो तो ये एक अधुए अध्याय की तरह से रहेगा दरसर वंतिका को शत्रंज में बहतर अफसर मिल सके इसके लिए मा संगीता अगरवाल जो की पेशे से चार्टेट अकाउंटेंट है ने अपनी नौकरी छोड़ दी वो साय की तरह से वंत इसका देखती है तो उसका वो जुनून जाने ही नहीं पाता है वो देखती है ममी इती जुनून हमेशा बना रहते अगर वो कभी हारती भी तो मैं बहुती ओंकि घ्रिए। तुमको परेशान होने है तुम तो जिन्दगी भर टोंडरुर्ट केलना है अभी जब वहां खेल तो वह रही थी मुझे दो तीन लास्ट के गेम्स में बहुत टेंशन हो रही है बहुत स्ट्रेस हो रहा है मैंने कर दो तीन गेम तुम क्यों सोच रहे हो कि यह तुम तो इसके बाद भी तुम्हाई जारपाश टरॉन्डमेंट लाइन रफ है तुम तो एक कंटुनेशन है इस शत्रंश क्रिप्रती उनका जुनून किस स्टर का है वंतिका के आगे अभी पूरा करियर है जिसमें आगे बढ़ने की संभावनाएं अपार हैं और इस कड़ी में परिवार से लेकर सरकार तक हर कोई उनके साथ है वंतिका की ये काम्याबी काफी कुछ बया करती है और इस बात की और इशारा करती है कि देश शत्रंश के खेल में लगातार खुद को ना किवल आगे बढ़ा रहा है बलकि सूपर पावर के तौर पर सामने आ रहा है उमीद यही की जानी चाहिए कि वंतिका जैसे कई और सितारे जो हैं वो फलक तक जाएं और शत्रंश के खेल से हमेशा काम्याबी की तस्वीर को सामने लाएं कैमरा मैन आलोक के साथ मैं कौरफ कुमार टीडी नियोज नोईडा बात करते हैं बैडमिंटन की भारत की त्रिसा जॉली और गायत्री गोपी चंद की जोडी ने मकाव उपन बैडमिंटन प्रतियोगिता के महिला यूगल सेमी फाइनल में जगा बना ली है क्वार्टरो फाइनल में भारतिय जोडी ने चीनी ताइपे की जोडी को 21-12-21-17 से हराया महीं भारत के किदामबी श्रीकांद को पूरुशेकल क्वार्टरो फाइनल में हार का सामना करना पड़ा श्रीकांद को एंजी लॉंग ने 21-21-21-21 से माद दी टॉटन्हेम होट्सपर ने योरोपा लीग में अपना अभियान शांदार अंदाज में शुरू किया स्पर्स ने कारा बैक को हराया हलाकि सातवे मिनिट के बाद स्पर्स को 10 खिलाडियों के साथ ही खेलना पड़ा था परिवहन में आई बाधा के चलते ये मैच 35 मिनिट देर से शुरू हुआ सातवे मिनिट में ही स्पर्स के डिफेंडर ड्रैगुसिन को रेड कार्ड दिखाया गया हलाकि इसके बावजूद स्पर्स तीन शून्य के अंतर से ये मैच जीतने में कामयाब रही स्पर्स के लिए जॉन्सन, सार और सोलांके ने गोल किये और बुलंद होसलों की कहानी है सूबेदार मेजर बलकार सिंग जिहां करीब डेड दर्जन से ज्यादा चोटियों को फते कर चुके हैं सूबेदार मेजर बलकार सिंग माउंट एवरेस समेथ इन्होंने प्रमुख चोटियों पर सफल चड़ाई की है भारती असेना की नौवी पंजाब रेजिमेंट के सम बलकार सिंग इस दिनों पांच दिल्ली गर्ल्स बटालियन में तैनात है सूबेदार मेजर बलकार सिंग एक बार फिर माउंट एवरेस पर चड़ने की तैयारी कर रही है परवता रोही सूबेदार मेजर बलकार सिंग से खास बात की हमारे समवादाता गिरीश निशानाने सुवेदर मेजर बलकार सिंग एक ऐसे वेक्टितु हैं जो अब तक करीब डेड़ दर्जन चोटियों को फत्य कर चुके हैं किस तरह से इनको मिलता है होसला बात करते हैं खुद बलकार सिंग जी से सर कैसे मिलता है आपको इतना होसला जहन मैं जब फोजवाइन करी थी तो मौका मिला था कि आर्मी कोर्स में मौंटनरिंग करने का तो जैसे-जैसे इसमें लगा रहा जुड़ता रहा तो होसला बढ़ता रहा और जैसे-जैसे सबलता मिलती रही पहाड़ों में तो और अपक्षय होती रही तो कुछ हमारी ताकत बढ़ने की से हम मोटीवेशन होते कौन चोटी है जिनको आपने फटी है तरशूल करिये 2016 में मूट अवरेस्ट करिये मौका मिला यह प्रिख कर चुका हूँ व भी गल्स-देट के साथ और भी यह- दूबार मुझे मौका मिला है प्री अब्रेस्ट करने का इसमें वाइस और गर्स भी हैं तो मैं भागे चालू जब चोटी पर चड़ते हैं क्योंकि महाँ पर एक एक कदम रखना अपने आप में भारी होता है। थोड़ा मुश्किलात आती है पर उस मुश्किलात को हम अपनी ताकत मान लेते हैं। कोई बार तो ऐसा लगता है कि मैं इस पहाड़ पे जहां कहीं पहाड़ पे नहीं आऊंगा दोबारा पर दो मिना एक मिना निच्छों उतरने के बाद सब बूल जाता है। तो फिर दो तेने के बाद इश्चा करती है कि नहीं हमें पहाड़ की तरफ चलना चाहिए और वैसे लोग लगे रहते हैं। परवतारोही बनना चाहते हैं। उनके लिए क्या मैसे देना चाहेंगे। परबत व रोहिने का ऐसी गेम हैं जो हम लाइफ में किसी भी टाइम कर सकते हैं बाकी जो गेम्स हैं उसके चाली पचास तीस पैंटीस के बाज छोड़ देते हैं लेकिन एक मौटन रहीं आसी है कि आप किसी भी डिय Argent में आप कर सकते हैं आपको सफलता जरूर मिलेगी केमरामेन गौर्वगिरी के साथ ग्रीस निशाना डीडी न्यूज दिल्ले यहाँ पर लेते हैं चोटा सा ब्रेक देखते रहिए खेल समाचार MDH का किचन की किचन में हो तो हम सब कुछ बना सकते हैं बात जब पीडियों के लिए बनने वाले घर की हो तो समयधारी बड़ी हो जाती है गैलेंट समझता है यह समयधारी अब डबल एम रिम्स के साथ गैलेंट एडवान्स टी एम्टी रिबार निर्मान का रियल हीरो मेरे के बास स्वागत है प्रसार भारती और e-sports इंडस्ट्री की जानी मानी कंपनी अम्यूजी स्पोर्ट्स के बीच एक समझोता हुआ है दोनों मिलकर देश में e-sports के भविश्य को मजबूत करने की दिशा में काम करेंगे इस साज़ेदारी के चलते अम्यूजी स्पोर्ट्स की तकनीक को प्रसार भारती की व्रहिद पहुच का लाप मिलेगा इस स्पोर्ट्स इंडस्ट्स का कोई ज़्यादा कोई प्लाटफॉर्म नहीं है जहां पर वो लोग अपने जो टैलेंट है वो शोकेस कर सेके क्योंकि यह आज की जिन ओलिंपिक स्पोर्ट बनने चला है तो यह प्रसार भारती का एक एंडेवर है कि वो इसको बहुत जादा हाइलाइट करें तो हम लोग भी इस ड्रीम जो है आईडियल जो है इनके साथ जुड़े यह एक अच्छा इनिशेटिव हम लोग के तरफ से हम लोग स्टार्ट कर रहे है ताकि हम लोग जितने डीप जा सके और अब बाद गुजरात की गुजरात में खेलों का एक सम्रिद इतिहास रहा है गुजरात के कई खिलाडियों ने राष्ट्रिया और अध्राष्ट्रिय स्तर पर नायाब उपलबधियां हासिल की है देखते हैं खेलों में गुजरात का इतिहास और उपलबधियां इस विशेश रिपोर्ट में आप तो जानके बहुत खुशी होगी तो क्रिकेट तो है ही जिसमें इतियास बताता है कि रंजीत सिंजी दुलीप सिंजी जिन्होंने सारे विश्व में अपना नाम प्रसिद्व किया है उसके बाद हमारे पास चंदू बोर्डे जीत है जब हम दूसरी स्पोर्स के बारे में सोते हैं तो इसी तरह से गीत सेती है अबी बिलियर्ड्स और स्नूकर्ज में वहाँ भी सोनी कुलतानी रुपेश्या और वज हरिया जैसे खिलाडी भी है पहली बार मैंने माइकल फेलर को हराया 1982 जैन्यूरी नैशनल्स में वो अपनी थर्ड वर्ल टाइटल जीत के डाइरेक्ली चैन्नाय आए नैशनल चल रह वर्ल चैंपिन को हरा दिया थोड़ा यो फील वेरी नाइस उसके बाद दो-तीन साल हरते गया हरते गया हरते गया और फिर फाइनली वर्ल चैंपिनशिप में सेमी फाइनल में मैंने इनको हराया और फाइनल में बॉब मार्शल को वर्ल प्रोफेशनल बिलियर्ड चैंपिन गुज़ात में दिये है जैसे कि नानुभाई सूटी उदयन चिनुभाई और इन्हों ने तो वो एक बैकपॉन थे जिन्हों ने शुटिंग स्पोर्स को बढ़ावा दिया था टेबल टैनिस का आप सोचे तो कमने शमेता है जो आठ साल तक नेशनल चेंपियन हो चुके है औ उसकी जो लेंद है और डेट मीटर की है और सामने से जो शॉट आता है आपके पास उसको रियक्ट करने के लिए आपको रिफ्लेक्स दिखाने के लिए आपके पास सेकंड का सोवे भागवा टाइम होता है तो मेरे खाल से वन अप दो बोस्ट चैलेंजिंग गेम बात करें दोजार चोबीस पेरिस ओलिम्पिक्स की तो शरत कमल से लेके मानी का बत्रा से लेके गुजरात के हरमीत देशाई मानव ठककर पही प्लेयर्स ने बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन किया है पहले के जो प्लेयर्स थे स्टार्टिंग प्रॉम 1970, 1965 में, 1975 में बहुत ही फेमस दोजार साल से राजाओं के इतियास की समराजियों के इतियास की बात की जाए तो घुर सवारी आज भी गुदरात में सवराष्टे के ताटियावाड, जालावाड, गोईलवाड के जो गोडे है उठकी जो नसल है पोलो की जो गेम आज हम लोग नेशनल में या इंटरनेशनल में खेलते हैं वो गेम उस वक्त कई सेक्ड़ों साल से राजा महाराजाओ तो यह गुदरात के सपोर्स का इतियास है और शी एक्ष्टे के आप तो राजीर गुपता, रजीया सेख, इसके बाद अपना अभीके मालेविया, इसके बाद अपने शरीता ग्याइकमार, गाविक मुली, इसके बच्चे और अथलेट उजाट से इंटरनेशनल खेले हैं और अभी भी जुनियर में वी कापी बच् पेरिस उलिम्पिक में कुष्टी में कांसे पदक जीतने वाले भारतिय पहलवान अमन सहरावत का अगला लक्ष जापान में होने वाले एशिन गेम्स में खुद को चैंपियन के तौर पर सामने लाने का है, हलाकि इसके साथ ही अमन ने कहा कि वे पेरिस में खुद के द्व पेरिस उलिम्पिक से आगे अब क्या आगे आपकी तैयारी है? चैंपियन स्यपारी है, वर्ल्ड चैंपियन स्यपारी है, बस उसी पर ध्यान है. पर मैं तो गोल्ड के सोच की जा रहा था पर मैं तो गोल्ड के लिए प्रैक्टिस कर रहे थे थोड़ी कमी रह गई उसको पूरी करेंगे जो कमी रही है अब तो मखूस हूं लेक बरॉन जीत कर पसंद उस नहीं हूं मेरा तो टागेट है बस गोल्ड जीतना और गोल्ड जीत के हां भई फिर सोचूंगा देश के अगली दो तिन मिनिट तो वे तो अच्छी है उसमें कोई दीकत नहीं है अमन इस उलम्पिक में वजन को लेकर के काफी साजाद चर्चाए हुई खुद आपका भी वजन जो था वो बढ़ा हुआ था लेकिन उसको आपने ब्रॉंज मेडल मैच से पहले कम किया कैसे क्या कर सकते हैं वो मैंने की मैंने बाउट खतम होते ही सहीं फाइनल तो मैंने वहां पर ही सरू कर दीथी प्रैक्टिस रेन कोट पर के जिसे ज्यादा पसी नाए है वह इंपर कर दी थी फिर भी मदर काफी रह गया था फिर विलेज में जाके रात को साड़े बारा एक बज़े स किस तरह से खुद को आगे बढ़ा पाने में हर केवल कुछती नहीं बलकि बाकी गेम्स की अगर बात करें तो किस तरह से आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं आपको थोड़ी बहुत कमी रही है वो आगे पूरी करेंगे देश खिलाड़ी बहुत अची प्रैक्टिस कर रह के रहिए उसको थे वहला सा शेयर करिये निवातों गरत में वैरेस बाउ्ट में हां वाउट इसके साथ बैस इतना है बाद में तो बाउट खितम होते ही हम तो आउ ईकितरा रहती हैं प्रतयोंगताय जो होंगी वो भी सामने होंगी लेकिन फिर भी अभी अपने जहन में कुछ आपने गोल बना करके हूए है सरकार के टॉप स्कीन के बारे में बताइए उस स्कीन का किस तरह से फाइदा मिला सपोर्ट्समेन को वी देश में ट्रेनिंग के लिए बेजती है सारा खर्चा उटाती है कि आम आदमी तो नहीं कर सकता इतना खर्चा तो बस बहुत उसी फाइदा मिलता हो लंपिक में वी देश में ट्रेनिंग लेने से टॉपस तो पूरा सपोर्ट्स दे रहे हैं तो यह हैं अमन सहरावा जिनका साफ़तोर पर कहना है कि सरकार की जो टॉप स्कीम है वो वाकरी तो खेल समाचार में फिलाल इतना ही हमारी पूरी टीम को दीजिया नमती नमस्कार कि अधिन नमस्कार